नमस्कार मित्रारो आज मैले जुरिस्प्रुडेंस को TU solution को solve गरे राये कोचुू पहिलो question राये कोचा define jurisprudence and explain its importance को jurisprudence पने की हो त्योतरवा लागाने सर्वा प्रतम इसको definition jurisprudence सब्दको व्यूत्पती प्राचिन लेतिन सब्दको jurisprudence बाट आएको हो यस jurisprudence बनने सब्दमा jurisprudence सब्दको समायोजन रायेकोच यसमा jurisprudence को अर्थ कानुन वान्याय हो र प्रुडेंसिया को अर्थ ज्यान, सिप, दक्षता वा, सास्त्र हो यह दुडेंसिया को अर्थ ज्यान, सिप, दक्षता वा, सास्त्र हो यस प्रकार सब्दिक व्युद्पति अनुचार बीदी सास्त्र को अर्थ कानुन को ज्यान हासिल गरना कानुन वा नियायको अध्यान गरने सास्त्र हो बीदी सास्त्र लाई सामन्य अर्थमा बन्नुपर्था यो कानुन वा नियायको बारेमा अध्यान गरने सास्त्र हो यसलाई कानुन को शास्त्र ज्यान हासिल गरम दाचा यसलाई समय अनुकुल यसलाई समय काल अवस्ता अनुरुप बीदी शास्त्र लाई चाई समाय अनुकुल चैं, विदी सास्त्र लाए विदिन नतरीकाले चैं, परिवाशा गर्ने गर्यको चैं अल्पियन ले विदी सास्त्र वनेको, दयवी तथा मानवी यवश्टुको धारणा र उचित तथा अनुचित को ज्यान दिलावने बिज्यान हो वने छैं यानली शीृसेरो ले विधी स्ट्र बने ख़ानुन संबंदी, ज्ञान samp question нек ow छो. जोन अस्टिन की बने ख़ा सू जोन अस्टिनुले व ले विधी स्ट्र मानव निर्मित कानुन को दर्श yawn बने चाई आणिगो jurisprudence is a philosophy of positive science बने चाई importance of jurisprudence इसको महत्व की रहे चा अभेरं विदी सास्त्र को महत्व को बारे मा जत्ती व्यावस्ता गरिये पनी कम नहीं उन चाई विदी सास्त्र को अभाव मा कुने समाज रह त्यस्मा प्रभावित हुने कानुन को समेत परिकल बना गरना सकिन दै जसरी कानुन ले समाज मा देखिने मानविय व्यावार लाई व्यावस्तित निर्देश व्यावस्तापन निर्देशन नियंत्रन गरने कारे गरता ज़ त्यस्य गरी विदी सास्त्र ले सिंगो कानुन को समय सापेक्स या निर्मान रत्यसको कार्यान नाइन र प्रभाव कारितालाई नाई प्रभावित गरेको चा नेचे बीदी सास्त्र को मत्व लाई बुदागा दुरुप मा उल्ले गरना सकीन जाए रहू मुलियां बुदागा दुर्पन लेखेंचु बीदी सास्त्रको ब्याभारिक महत्व रहेचा यहँटा पहलो बीदी सास्त्रको ब्याभारिक महत्व दोस्र रहेचा बीदी सास्त्रको सैचिक महत्व तेसे गरी तीन नमबर रहेचा चानुन को आखा चार नमबर रहेचा तार प्रतिपाति चिद्धान्त लाई ब्याभार्मा लियुना मदत गर्दा छा खाच गरी कानुन को अभाब मा इतिहास बर्तमान रभविश्य लाई समयवजन गरी समस्या को समधान गरना सिकम चाव बने चाई इसको ब्याभारिक महत वह रही चा आवते सेकरी कानुन को आखा बिदी सास्त्र ले कानुन को आखावने बने दो रही चा जिरिस्प्रिजेंट्स इस अफण सेट्टु बीदा आईज अब लाव ने चाई कानुनी अवधारारारारको नया नया खोज गर्दा छा कानुन को निर्मार्ण हुने देखी तियसको कारेन नया प्रभाब कारीतामा विशेश जोड दिन छ बीदी सास्त्र को मन्यतानाई कानुन बनाएर मात्र हुदैना बनिये को जस्तो देखिनु पर्च बनने सिद्धान तलाई साकार बनन मद्धत पुर्यामत छा कानुन को सैदन्धिक मन्यतालाई कानुनी ज्यानकु माद्यम बाट समाज संचालन मा सहयोग पुर्यामत छा तारकीक प्रसिक्षन प्रदान गात छा दोसर मने को इट प्रवाइड्स लोजिकल ट्रेनिंग मने छा बीदी सास्त्रको अध्यान गर्नु बनेको नई कानुनी विशयर्व को प्रयोक्साला वित्र प्रवेस गर्नु यसले कानुनी सब्द हरु कानुनी अभिव्यक्त जुन तर्कमा आधारी तोंच तिनी हरुलाई आपनो आधार मानचन समग्रमा कानुन संग संबन्द जो को ही को लागी विवारिक विद्ध कार्को रहेका जाईस्का मत्वत विद्ध हर को लागी सहयोगी भूमीका निर्भा गर्द चाई It helps legislature कस्तो सय की भुमिका निर्भा गर्दा चाहिरों समाजना व्यक्तियर का होक अधिकार दाइत्व का बारेमा कानुन मानाई व्यावस्तित गर्न मार्ग निर्देशित गर्दा चाहा खास गरी विधाय करू जनम प्रतिनी दी भाय का कारण जनतारू का पीर मर का आवशयकता चहानार विध्यमानाता परीबिस अनिसार चलन को लागी प्रिरिद गर्दाच यहवड़ा यो और चार नमर रहेचे विधाय का लागी सयकी भुमिका निर्मा गर्दा ओन्याथियो पांच नमर रहेचे चाह कानुन ब्यावथाई र नियाय मुर्थी अरवश लागी सायोग गर्द होड़ा चैं우 इठेल्प्स, लॉएर लैंद झाजेज। कानुन ब्यावसाई अरुकु आपनो ब्यावसाई आचरण मा रहेरा ब्याभार गर्ना सिखाम चवावने चैले नियाया मुर्ती अरुका लागी सफल आदर सचरित्रवान नियायी विभेकसील र कानुनी निर्णाय अरुकार्ना हैसियत गर्ण सकने हैशीयत को व्याग्तितो निर्माण गर्णा सायो गर्दा छा, यो कानन व्यावसले से साय परतरह छा अरकुर रहेगठ चा, स्कोपा जोटिस्पुलियन चाय अब इसको स्कोप की रहे छाय रहें बीदी शास्त्र को परिवासा जास्ताई बीदी शास्त्र को छेत्रलाई लियेर पनी बीदी शास्त्री अले बिन्न बिन्न बिचार ब्याक्त गरेको पाइन छाने रूं अस्टिन बीदी शास्त्र को छेत्रलाई निस्चायत्मक बीदी समा मत्र सिमित राग दाशन उनका अनुसार निस्चायत्मक बीदी बननाले राज्यको सम्प्रभु द्वारा बीदी शास्त्रको उदेश्य बीदी को गूर्ड दोस हरुको बारेमा विवेचना गरने नभाई केवल राज्य हरु द्वारा लागु गरियेको बीदी अरको बारेमा अध्यान गर्णु हो मनेचे तेसाइगरी साल्मन कानुसर केराच तेसाइगरी साल्मन ले बीदी सास्त्र को छेत्रलाई नागरिक बीदी को अध्यान सम्मा मात्र सिमित रागताच उनक आनुसार नागरिक भीधिको ताख कर्या राज्य द्वार्य निर्मित कानुको मूलभुथ सिद्धांत चंग चाव अबंचे रुषकल पाउंड का आनुसार भीधी शास्तर को छेत्र निर्मार बन्नो नै निर्णई हरुको सांधर्विक बीदिक अध्यान गरना हो मनें चाहिए अरको कोईशन राएको चाहिए वाट दोई नो अबाउट रियालिस्टीस्कूल अभ जुरिस्पूदेंस एक्स्प्लेन दा टू डिफ्रेंट इस्कूल अभ जुरिस्पूदेंस थू थाट अब रियालिस्द इसकूल अब यह रियालिस्द इसकूल मनने चाँ यह बैभारबादिक चिंतन बने की रहिछा अब यह एसका टूद इफ्रेंट थाट अरू की की रहिछाँ अब त्येसको बार्यामीले पड़ता हुँ आप सर्व प्रतम चाहिए रियालिस्ट इस्कूल अब जुडिस्पूलेंच वने की रहे चाहिए कानुन को व्याभारबादी चिन्दन को नविन्थम सोच जसलै कानुन को या थार्टबादी विचारतारा बनी चाहिए फिरें आलेंब खेट पड़ेक सुलाँचू कानुन को व्याभारबादी चिन्दन को नविन्थम सोच जसलै कानुन को या थार्टबादी विचार धारा बनी चाहिए या थार्टबादी द्रिष्टिकोण को थालानी विशं सताब्दी अगी देखी नई प्रारामब भय पनी विशं सताब्दी देखी मात्र वस्तब मा प्रारामब भय को मानी चाहिए या थार्टबादी संप्रदाएको कानुन प्रतिको अवधारणा समास्सास्त्रिय अवधारणा संगा मिल्दो जुल्दो उने उनाले कहीले काई यसलै समास्सास्त्रिय संप्रदाएको ब्याय भागपनी वनी चाहिए यश विचारधाराकु अनुयाई अरुले कानुन का निर्माता नियाइधी शरुमात्रा उनसक्षन कुले च, उन्य आवस्ता बनेको कानुन प्रतिको कुरा कल्पनावा अनुमति मात्र हो. Law is that what the judge would say यस सम्प्रदायले कानुन को निर्माण गर्दा वा निर्णय गर्दा कानुन को आदर्श पक्षले पात्र नएरी व्यक्तिको सामाजिक आर्थिक नईतिक चरिक्त्र जस्ता विशय बस्तुको समेत अध्यान रविसलेशन गरिनु पर्दशा बन्ने मान्दचन यस इस्कूल व्यभार बाति सम्प्रदाय वायके कारण समाज सास्त्रिय विचार संग मेल खाय को हो। अधर्शका साथ गरिने हुदाले अमेरिका नरु वार्ड ज़ाज सेश डियादिच खंस्टिचूशन बन्द़ जाइं। सम्म भन्न पने पची हर दैनन यस इस्कूल का विचार दारा अनुशार जबकुनई पनी विवाद मा निर्णय वा कानूनी नियमर्ग व्याख्या अधालत बाट गरिन दैनन तब सम्म कानूनी अस्तित्व वहायके कुरा स्विकार गर दैनन। तब सम्म कानूनी नियमर्ग व्याख्या अधालत बाट गरिन दैनन तब सम्म कानूनी अस्तित्व वहायके कुरा स्विकार गरिन दैनन। कानुन कियो हो जती बेला अदालत दे ब्याख्या गर्णे निर्णाई स्ताफित गर्द छा अमेरिकन नियायलाएको सर्बोच्चको थालनी भायको वस्तविक त्यहीं संप्रादायेको मन्यताले नाई हो भन्ना सकें छा यथार्थाबादी रियालिस्ट इस्कूल हरुमा खासगर दुई फरक फरक मन्यतार रहकत यवटा अमेरिकन यथार्थाबादी अरको सकेंडिवीयन यथार्थाबादी दुईटा यथार्थाबादी स्कूल अब थर्चन रियालिस्ट मा अपईलो अमेरिकन कार्या मुखी एक्षन ओरियेंटेट हुँच बन्ने तरकर आखे अनुरुक अमेरिकन यथार्था बादी अतले अधालत का नियाय दिस लरुले जुन निर्णाय गर्दाच केही नई कानुनों बन्ने मान्यता राग्दाचन। बोईज्यानिक्र नबिन्तम मान्यता वित्र राग्दाचन। की नकी कानुनमा समय सापेक्ष्या निर्मान र कारेनों समय तुने उन्दा एसलाई बोईज्यानिक्र ब्याभारी कानुन वनियेकु हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ जास्टिक्स ग्रे जास्टिक्स होलमेस लाई मुख्य अनुयाई के रूपमा अरकराईगा जा इसकेंडिबियन रियालीजन यथार्थाबादे चिंतन को अरकर पक्ष्या खास गरी नर्दन यूरोप का केई देशरु जस्ताई डेन्मार्क, नर्बे, आइसलेंड, फिनलेंड जसले कानुन को यथार्थाबाद लाई स्विकार गरे रा त्यस्ता निस्चित छेत्र भाउगोलिक मन्यता बोके का राज् स्केंडि बीन यथार्थाबाद वनिरा मने चागरा यहस बिचारधार अनुसार नियाये देशले कानुन को निर्माण गर्द सम्मान अवधारणा आउ, नियाये संभादन गर्दा नियैये देश 396 को प्रिष्टर भूमे को प्रतक्ष प्रभावप परणू हुदाय न अधालत मां मुर्त रूप दिने कार्य कानुन ले व्याभारले ने गर्दच बनने मान्याता रागता छन। लुटेश्ट्रेट लुट्ण्य स्वा आपर्ण निरोपन गर्न गरागी नियाए दी सरूको स्वातंत्र ताढ रहन्च वंन्ने मन्यतानै यस वीज़ारदाराको मुल तावियो यह श़ बिजार्दारा का मोख्या अनु आयाई हरू कानुन बने की उत्योतारपसारपफुम लागुएं। काम गर्न बट जन्तालाई रोग्दाचा। मानी सरुले पालना गर्न पने कार्यको लागी निर्देशन गर्दाचा। कानुन वस्तप मा समग्र समाज को लागी जीबन निर्भाहा गर्ने आधार पनी हो। कानुन मानव जगत को लागी आवश्यक विशय बस्तु पनी हो। कारण अग्यान तामा कुनाई पनी मानिसले कानुनले निसेद गरेको कार्य गर्दाचा मने। अब अरको फंशन अपल कानुन का कार्य हरू की की रही जहेरूं। फंशन अपल कानुन की हो। कानुन को उदेशयरू की की हुन बनने। उल्ले गर्य पस्तात कानुन को कार्य की हुनु सक्चा बनने कुरा इस पस्ताचा। बिदिशास्त्रमा खास गरी समा सास्तिया मन्यताले कानून बनेको मानविय आचरणको एक भागो बने कुरालाई स्विकार गरता छा कानून का कार्य हरुल्लाई निम्न बुदारुमा उल्ले गर्ना चकेंचेरों कानून का कार्य हरुकी गिराई छा पहिलो रहीक जोड़ा चाँ, समाजिक भ्याव्भारलाई नियोमित्र भ्यावारीक गरने कारिया तेलो रहीके जोड़ा चाँ, कानुनको समबंद समग्र भिकास को मन्यतामा आदारिच छो तीसर तैसर रहे चा, तां सर्त जो कोहिलाई पणी कानुन को पालाना गर्नू परदा चा अब्नने भावना, यगावना अक्रासर बनांदा जावने differenti समाजमा गरिने मानविय क्रियाकला परू दंडर पुरसकार को ब्यावस्ता गरने काले गरनू कानुन को सर्वत्च छ योकुनाई पनी राजनाई तिक निकाय बाट या अक्तियारी बाट प्रेरित नवई स्वातंत्र दंगले नियाहे समपादन गरने काले गरता चमने गुजाउन तेसरी पांच नमबर जनाता को अधिकारा करत वेको निर्धारन गरने कार्य गरनू पर्ता चा समाज मां विद्यमान बिवादरू कानुनी तवर बाट समाधान गरने परिपाटिलाई निरन तर्ता दिनू सात नमबर आईगेच कानुन को मूल्बुद कार्य बनेको देशको विद्यमान कानुन को उद्धेश्य परिपूर्ती गरनू ने हो जसकर कारन जना मानस मा कानुन पुरति पूर्णरूप मा जनाविश्वास जागोश र कानुन को पालाना मा सहस्ता आओस माथी उल्लेखित कार्यारू बाए कानूनले राज्य संचालन गरने कार्या गरना छा समाज मा कानूनको अनविग्याताले छूट पाउना सक्दाइना बन्ने मान्यता का आधारमा जनताले घरेको काम का आधारमा कार्बाही गरना सक्दा छा कानुन को कार्या मने को समाजिक स्ताइत्व विकास रह संतिपूण तरिकालि समाज लहाई परिबर्भतम गर्नो नहीं हो कानुन को कार्या stor अब अरकरह एक चा ace iau scarce meinemल अब कानुन का स्रोध रूकिकी रही चा कानुन को स्रोध बन्नाली, कानुन को उत्पती हुने थलोग बन्ने बुजीन छा कानुन को उत्गम बिन्दु कहा हो रा, कहा बाट निस्चित उने गर्दाचा बन्ने मान्यता हो कानुन को स्रोध लाई बिविन द्रिष्टिक ओड बाटा है न सकिन छा प्राकृतिक कानुन संप्रदाय का अनुसार कानुन को स्रोत प्राकृति नहीं हो, नहीं तिकता हो, बिबेख हो मनेरा मन्नुपर्चा, अस्टियन इसकुल अनुसार कानुन को स्रोत सर्वत्च सक्ती सुप्रिम पावर हो, जहाबाट कानुन निश्रित हुन्छा, कानुन का सम प्रथा बिधायन नजीर तिन दाइ याले पची समझीन सजिलोष अउपचारिक श्रोत माँ प्रथा बिधायन नजीर अनुपचारिक स्रोत माँ संप्र तिग्याय कंवेंचन अरुबायो करार कानुन प्रमिश समित्त करण आनि जुरिस्टिक फ्लाइटिंग याई अनुपचारिक स्रोत आरु अनि अर्को व्यावसाइक राय तर कराया चाहिं इन अरुबानेको कानुन का स्रोत आरु अर्क रायकाचा एक्स्प्लेण रिलेशन्शिप बिट्वीन राइट एंड ड्यूटिज अब आमिले चे रिलेशन बिट्वीन राइट एंड ड्यूटिज को रिलेशन्शिप वहीं पड़ दैचा महीं करका को सुन्यतामार रना सक्दैनन त्यासेले बनिढ़ रायको अधिकार्या कर्तव्य बिज को संबंद का बारेमा कानुन बीदर का बिज यदा कता मिस्त्रीत मन्यत आरु आईको देखीए छाई खास गरी सालमन, कितन, होलें, पालटन का अनुसार, अधिकार र कर्थभय बीज गनिष्ट संबंद हुँँच, बन्ने पक्षमा चन बने अस्टिनले बने अधिकार र कर्थभय बीज को संबंद सधा सर्बदा एकाई स्थान्मा र अन सक्दैनन बन्ने तरका रागे को पहिं साल्मन ले की बने राई जा अधिकार बीनाको कर्तवय रा कर्तवय बीनाको अधिकार सम्भव दैना राइट एंड डुटी जार को रिलेटिव भन दै लोगने बीनाको स्वास्नी रा बावू बीनाको छोरा को जसरी परिकल्पना गर्ना हुदैना ठीक त्यसाई गरी अधिकार कर्तवय एक को आधार मा अर्को को परिकल्पना गर्नू सकी दैना बनने तरक साल्मन को राई को छा ये साल्मन इस्तो तरक देको छा गिटन कि तरकते करेचा ? मानिसमा कर्तवय राज्यद्वारा निर्देशित गरिए कोंच जसको लागी राज्याले बल को प्रयोकपनी करना सक्दाओ यस्त्यकार्य उल्लंगन भाय मां गल्ती रांग भाय को ठाड़ चा यह कीटनले देशे औरको क्वेशन रहाई को चा, what is person, explain the legal status of dead person, legal person and animal, येपन त्यों 2075 पा सुधे गो है, आवा है रहाँ, सर्वर्थाम person बने की रहाँ, अन्थे बज़री legal status, dead person को legal status की रहाँ चा, आई ना, अनि legal person औन अनि animal को ये नरको चे कस्तो रहाँ चा ये, legal status त्यों आमी है रहा सर्वर्थाम person बने की रहाँ चे त्योंतर को लागाँ, person सब्दको उत्वाति, latin सब्द, person बाट आई को, person बाट आई को, person बाट ग्रीक भासा को, प्रस्पुन का प्रयाई बाची हो, ग्रीक मा ये सब्दको प्रयोक मुखाउटा, max का लागी गरीं थे हो, प्रस्पुन ब ब्हुमीकाको अर्थमा उना लाग्यो, प्रसन बाट नाट को, ड्राम चे लिवे जुन ड्रा च्यारेक्टर अर्छला है, तत पस्पुन कार्वाई मा, पक्छे अरु द्वारा खेलीने ब्हुमीकाको अर्थमा ये सको प्रयोक बाएओ, लग्भक्चाइटाव अस्तित्व हो जसलाई अधिकारा करता व्या प्रदान गरींचेु गर्णा सकिंचेु पर्षान मने की रहाई ग्रे कानुचार। जसललाई कुनेग शर्थ उह दादः अधिकार करतविया सुम्पीएकु उस भज дав आचाइ ते सकरी साल्मनले कि बने चारे शालमनले कानुनले जसललाई अधिकार करतविया स्वातंत्र पुर्भ प्रचलन गर्ना सक्षम र कि हुन चालाई व्यक्ति बनी चांबनी प्रस्ट पारेगु छा यो सालमोन स्विंसा कानुनी अवंधालाणका अनुसार मानिस ौसर प्राकृतिक ब्याग्ति मात व्याक्ति अंतर मीसा और । अधिकार प्रयोगार्ण सक्ने एबम्तियसरी नै स्वातंत्र पुर्भ कर्तव्य पालन गर्ण सक्ने एकाईकु रूप मा कानुनी प्रक्रियाद्वारा लाई सिर्जित गरिंचारा कानुनी ब्याक्तिको हैशियाद प्रदान परिंचा लिगल स्टैटस शाले ही ततरा है . ही ओ ethics whipping और है . स्टैटस और ़ियर्वुम्ली सायल. मानिसको मृत्यु पस्चात कानुन को मृत्य प्रति कुने रुची रह दैना त्या सले मृत्य मनुष्य लए कानुनी द्रिष्टिले ब्याक्ति मानी दैना कारण मृत्यु पस्चात उसको न अधिकार रह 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 साथ है मनुष्यको मृत्यु पस्चात को सम्पूर्ण कानूनी अस्तित्व समाप्ताम नजन्चे ता पनी किही प्रयाजान का लागे मृत्य ब्याक्तिको बिधिक अस्तित्व रही रांचे जस्त है ब्याक्तिको मृत्यु पस्चात पनी उसको सम्पति उसले इच्छाय को ब् प्रतिस्टान को सम्मान गर्दाच, कुनई पने मृत्त ब्याक्तिको अपमान होने गरी लांचाना लगाउना दन्डणिया मानिनच, त्यासेले मृत्त का नातेदार हरुको भावन आमा ठोस पुगने गरी कुनई कुरा प्रकासन गर्णू हो दैना, यस्त किसिम को व्यावस् इस्त कर्या बने चामलाई, दन्डणिया मृँन चाहिए, अरको रहेकाच, लीगल स्टेटस अब अन्बन पर्शन नजनमियको व्याक्तिको कानूनी होईशियत, कस्तो रहे चैई? जन पेट बितर हुए नजनमियको बच्चा, तेस्कायरे, नजनमियको बालक लाई कानून उनको पिचान मा भालक जिवित पैदा भाय मा मत्र व्याक्तित्व प्राप्ट गर्दाछा तर उनका गर्भमा रहेको सीशु लएपनी व्याक्ति मानी कानुनी अस्तित्व प्रदान गरिएको उन्चा संपति कानुन अंतरगत नजन मीएक गर्वास्त सीशु पनी व्याक्ति मानीन छर संपतिक अस्तित्व सरी संपतिक स्वामी बनना सक्टाचा तर त्यस्तो स्वामीत्व कंटिंजेंट हुन्छा उजिवित पईदा भायेमा भास्टेट ओनर्शिप मा पनेना तुना पुगदाचा त्यसे गरी गर्वामा रहाएको बालागलाई छिहाती पुगने गरी कसा है ले पनी इस्त्रेलाई चोठ पूरियाएकामा त्यस्तो बालगली आपनों जन्मा पची छिहाती पूर्थिमाग्यात ज़ामे चाई अर्ग पशुको कानुनी स्थिदियाई कस्तोराई छै एनी मलर्ग लिगल स्ट्राटस कुनाई पनी कानुन अंतरगत पशु अरलाई बिदिक ब्याक्ति त्वा प्रदान गरियेगा पाइन दैना पनी प्राचिन समयमा कीही प्रहेजन के लागी पशुलाई पनी ब्याक्ति सराव मानिन दैन। उदारन के लागी जर्मनी मा एक पल्टा नराम्र किसिमले बास्ने कुखुरा को भालेलाय मुद्दा चलाई यो त्यसको वकिले निर्दोस सावित गरने निक्वाइ प्रयत्ना गरे पनी पचीते असले मृरितु दन्डा दियो। तेसे गरी प्राचिन यहुदिक कानुन मा इस्त्रीवा पुरूसलाई सिंगले हानी मारने गोलुलाई धुंगाले हानी मारने रा तसको मासु नखाने सजाय दीन थियो सोबाईक मुसावा रुक आधिलाई पनी मुध्धा चलाई सजाय गरी नगरेको उधायर नहरो पाहिन छा ता पनी पसु लाई व्याक्ती मानने प्रचलन ही जो आजो पाहिन दैना उनियर व्याक्ती होई नन बस्तु मात्र हुन उन शक्षन जो अरका को समपती हुन तरा पनी कानुनले मनुसियरो को पसु अरो प्रती क्रूल व्याभार नगर्ने करत वय तोकी दिन शक्षन तेसे गरी जनावार ले गरेको छती को नक्सानी तेसको मालिक ले बिहोर न लगाउना पनी सक्छा जसको कारण मालिक ले सो जनावार लाई नियंत्रन राकना न सक्छन हो बना जाए अब तेसे गरी अर्ग बोई चानागे चा Explain the basic concept of property and its kind यो टीव 2075 मा सो देगो जनावार अब संपती बने कियो तेसे उतरवा लाई नियंत्रन संपती का प्रकार अरू समन्यतायो संपती सब्द ले त्यस्तो बस्तुलाई जलांदा जख्समा इस्वामित्व को अदिका प्रयोगरन सक्धा यस प्रकार संपती रला स्वामित्वः परस्पर संबंधित अवधारना रू संपती को कानुनी छेत्रमां 20S मत्व चा कारण बावतिक बस्तु को प्रयोग बिना मानव जीवन सम्भव चाहिना इना बावतिक बस्तु अरुनाई सम्पति गाविशय बस्तु हुँ ब्लाक लाव डिक्ष्नेरी लेके बनचरेचा बावतिक अबावतिक इस्पर्ष वा अस्पर्ष दृष्य वा अदृष्य वस्ताभिक वा ब्याक्ति गादन दावलत मा गारिने तथा बिनिमय हुँ हुना सकने सबाई बस्तु संपति हुन मने जै ब्ल्यक्लव डिश्णेरी संपति बन्दाले धन एशर्य गर जगा धातु रखन बहान पेय बस्तु समेत अमधाशन जस्तो इसपर्शियाई यो टेंजिवलरू एबं पार्थिब बस्तु मेटरियल अबजेट मात्र संपति नवाई लेखको प्रतिलिपी अधिकार अनुसंदान दाताको नए अभिस्कारको एकातिकार व्यक्तितो ख्याती आदी अद्रिश्य एबं असपर्शिया बस्तु अरुपनी उना अमचन मने जै संपति बन्ना ले आर्थिक संतुष्टी दिन्यवा बिनिमय संबंदी मुल्यवान सबय बस्तु पर्दा चान्नी योदी असलाई कसली अधिकार रहेको साबित गर्ना सक्छाना ने तिसकान संपति अने सपपई बर्चे ये ट्रेंजिबल अरे बन्चा इंट्रेंजिबल है संपति को प्रकार रहे हो संपति लाइं मुख्यार मा दुई किसइन भाता विबाजन करना सखिना परिएruktur रहे यह बवतिक संपति अर्गत रह来了 ये बवतिक संपति ये ये बवतिक संपति संतिक क्संपति ये तेस्तो सम्पतियुको पार्थिप वा मुर्थ आकार हुदैना यसलाई देखना चुना देखना सकी दैना मत्र अनुबाब गर्ना मत्र शकी दैना यसलाई प्रतिलिपी अधिकार बने जाई व्यापारिक चिन धीतो पत्र आधि यस पित्र पत्र पत्र अबाउतिक बनेगो अ अनुबाब मात्र गरना सकीनें ये जवल्णी ना सक्किनें है हैं भाउतिक संपति लाइपणी चल रा अचल गरी द्वी भागा बाढ़ना सकीनच चल संपति तया स्थ शंपति घस्ला एक ठाउं-बाट औरको ठमा लाई जाना सकीनच रूपया पैशा बाढ़ा कुडा चल सं प्रिथि भी को सतां को स्थित्वाहुनिको दोयान में वढ़के वेसं करदीजों कर सो surpass को खेए रवदेगी प्रिथिवी को सताव मुनिको जमिन अरू प्रिथिवी को सताव मांधा माथी स्थित आकास को भाग अरू प्रिथिवी को सताव मांधा तलर माथी प्राकृतिक अवस्तामा विद्यमान बस्तू अरू दातू ढूंगा है फल्फूल बने चाहिं ढूंगा Define and differentiate between ownership and position स्वामित्व सब्दको अर्थले कुनाय ब्याक्ती बस्तूवा संपतिको माथी प्राप्त अथिकारलाई बुजाम्दाचा था है स्वामित्व स्दको अरू स्वामित्व सब्दु उर्टेले कुझने व्याक्टी कुम्ता संपतुको माति प्राप्ता अदिकार लॉघ्वाणदाऊ furnace संपति माति कुरा निरप्यकी अधिकार फूले यप सचाप्ता आउड पूले यान्य आपसलेल्ट राइड ल्य जनौँ direct जस्तो अधिकारले सम्पती भोग्चलन एवं हस्तांतरन वा बेच विकन तुबै अधिकारलाई समेट ना पुगे कुन छा सामान्या हिसापले हेर नेओ बने कुनाई निस्चित बस्तुवा समपति लाई नियंत्रन वा कपजामा लिनु लिना सकने इच्छा रच्छामता एवां कानुन बमोजी उक्त बस्तुवा समपति को अपनो नियंत्रन मा कपजामा रहन गएको अवस्ता रहन चा बने स्वामित बाषा बाट उत्पति भाईगों सब्दा हो ले आटीन बाषा मा भोग वा पोसेशन लाई पोसेश्यो भनिन चा जसको अर्था ले पुने बस्तु आपनो कपजामा ले उपभोग र उपयोग गर्ण बनने बुझांग दाचा चोटकरिमा बनने बनने भोग बनना ले कुने बस्तु माती भोतिक नियंत्रन लाई बुजांग दाचा। यसरी एर्दा भोग बननाले कुने चीज बस्तु लाई आपनो नियंत्रन अंतरगात राकी। आफाइले उपबोग रा उपयोग गर्न पाउने अधिकारले मानना सकींचा। बोग-लाइ कपजा र अधि पत्य कनीभानेद्ना सकेंचा बोगँ-कपजा व compact व अधि पत्य कुनीव भस्तुना ब्याक्ति विजको सम्बन्द को सब्दाओ जस अनुरूब कुने ब्याक्ती आपनो सम्पति व भस्तु आरू कसाई को अस्ताछेब बिना आफु खुशी गर्णपाउने तथ्यागत च्यामतावा सक्ती रागदाछा कुने बस्तु माथी कबजा रागने ब्याक्ती र कबजाको बस्तु विजको तथ्यागत सम्बन्दानाई भोग को अर्थाउना अंचा बनेच स्वामित्व भोग बनेच। smily पुल्ण र निरपेक्श रुपले कानुनी अधिकार हो तरह भोग कपजामा आधादित अधिकार हो स्वामित्वा संबंदी अधिकार दी जूरे भोग बनेको दी फ्याक्तो अधिकारो स्वामित्वा प्राप्त गर्ने धेरे चरण अरू विशेस गरे भोग को चरण पार गर्ने परदरे जैं भोग संबंदी अधिकार सजीले प्राप्त गर्ना सकिन छा स्वामित्व अंतर्गत संपती बस्तुको भोग लगायेत अन्य तरिकाले प्रएक गर्ना सकिन छा भोग अंतर्गत को बस्तुको भोग गर्ने अधिकान मात्र रहन छा नहीं स्वामित्व अंतर्गत कपजाना कपजाका सबै कपजाका साथाई भोग पनी पर्दा छा येटा भोग की रहेचा भोग भस्तु ताथा संपतिको अधिकान मात्र हो स्वामी तो को हस्तांतरन गरना कुने कानुनी लगाएद अन्य बाद व्याबदान अरू पर्देना भोग को हस्तांतरन गरना कानुनी रप्राभितिक कठीना यहरू आपर्न सक्षन स्वामी तो अनियंत्रित एवं असिमित अधिकारो भोग भस्तु असंपति मातिको भोग अधिकान मात्र हो स्वामी तो नियंत्रन बिहिन बाएपनी भोग कायम उना नियंत्रन बिहिन बाएपनी यसको अस्तित्वर अंचा भोग कायम उन नियंत्रन आभश्यक पर्णाशा ये यो difference between तेसे गरी अर्गुल difference between natural school of law and historical school of law ये यो difference between आभईले गढ़ेचु प्राकृतिक बादी संप्रदाय रा एतियासिक संप्रदाय बिजवे फरा प्राकृतिक बादी संप्रदाय आणुसार प्राकृतिररभविकास प्राकृतिक संप्रदाय नियां अगर। यह एतिी आसिक संप्रादाई कहानुसार, कानून को उत्प्वति रभिघास यह एति आसिक आपशक्त आनुसार, यह एती आसिक रूबमा हउँच fisher अब दूसरे परख्जा यो दे ज़ेकरी अरको प्राकृतिक संप्रादाई चाँ match प्राकृटी लोड जिए प्राकृथिक सम्प्रदाfish आइगो new can copyright Almighty property जोडीटिक आदी अवे ताके मज़ेऊ साफ हुह प्राकृतिक आपी प्राकृतिक सम्प्रदा आगो प्राकृतिक कानून कसे नोगोगोन से प्राकृतिक समप्रदाय अनु प्रदेब Fremen कानू धृत्रि को कर स्थिर्णुन आज्ट नंद सौमय सपिक के पारिवेट कानू यह संप्रदाया का इसाखति को निया मनुत नियु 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 रंधा यहutral शौम fils मय यह अप्रती रपिका प्रथाक को अधार मांुझझच ते इत अ प्रकिर्टिक वादिक के उच प्रकिर्टिक संप्रदाय को धारो नांच ए तियासिक प्रथानाई सर्फ बरिऊंच मनेई जहीद डगाफर्ग अचैक ते सक अ